Hey guys, welcome back to my another video. आज मैं आपके लिए छोटा सा comparison लेके आया हूँ TVS Jupiter ZX versus TVS Jupiter standard variant का। दोनों ही scooter सेम है, बट यहाँ पर features में काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। उसी के साथ साथ जो प्राइस है वो भी काफ़ी बड़ा डिफरेंस के साथ आता है। तो दोनों scooter के बारे में डिटेल में बात करेंगे, क्या प्राइस है, क्या डिफरेंस है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, बट चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रंट से। सो फ्रंट से आपको दोनों scooter सेम दिखते हैं, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मिलता है स्मार्ट एक्स कनेक्ट का लोगो, जो आपको स्टैंडर्ड में नहीं मिलता है। स्टैंडर्ड आपको प्लेन मिलता है। उसी के साथ साथ स्टैंडर्ड में आपको disk break नहीं मिलती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलॉय व्हील मिलते हैं, बट आपको ड्रम ब्रेक मिलता है। वहीं पर आपको ZX में मिलता है disc brake with alloy wheel. यहाँ पर आपको ZX में मिलता है फुल्ली Digital Speedometer. जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फुल्ली Digital Speedometer मिलता है। स्टैंडर्ड में आपको एनालॉग स्पीडोमीटर मिलता है, जो कि पहले आया करता था। सो यहाँ पर आपको सारी डिटेल मैनुअल मिल जाती है। मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। सो यहाँ पर आपको स्पीड मिल जाती है, यहाँ पर आपके किलोमीटर मिल जाते हैं, फ्यूल गेज मिल जाता है, इको पावर मिल जाता है, टर्निंग सिग्नल मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको लो बीम हाई बीम का लाइट मिल जाता है, दैट मीन्स आपकी हेडलाइट की लाइटिंग मिल जाती है। ये आपका इंडिकेटर का मिल जाता है लेफ्ट एंड राइट में। सो यहाँ पर काफ़ी बेसिक डिटेल मिलती है और यहाँ पर आपको Bluetooth नहीं मिलता है। जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो है यहाँ पर चार्जर का। स्टैंडर्ड में आपको चार्जर नहीं मिलता है, यहाँ पर इसको ब्लॉक किया गया है। वहीं पर आप ZX में देखेंगे तो आपको चार्जर देखने को मिलता है, जहाँ पर आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। ये भी एक एडवांटेज है। अब बात करेंगे नेक्स्ट डिफरेंस की। सो यहाँ पर आपको ब्राउन कलर की सीट मिल जाती है, जो डिज़ाइन को काफ़ी अच्छा कर देती है ZX के, बिकॉज यहाँ पर आपको क्रीम कलर का डैशबोर्ड मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ब्लैक मिलता है, यहाँ पर आपको क्रीम मिलता है विद brown seat, और यहाँ पर आपको ब्लैक सीट मिलती है। तो यहाँ पर ये काफ़ी बेसिक scooter दिखता है, वहीं ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है। उसी के साथ साथ दोस्तों जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो है back rest का। ZX में आपको मिल जाता है back rest, जो पिलियन राइडर के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, बिकॉज उसको लॉन्ग राइड पर कंफर्ट मिलता है। वहीं आपको स्टैंडर्ड में कोई भी back rest देखने को नहीं मिलता और आप इसको इंस्टॉल भी नहीं करा सकते, बिकॉज यहाँ पर आपको ग्रैब रेल मिलती है, यहाँ पर आपको पाइप पर आपको पाइप बेस ग्रैब रेल मिलती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको ZX में काफ़ी अच्छे फिनिश के साथ मिल जाता है 3D में जुपिटर ZX का लोगो, और ये ब्लैक कलर है। वहीं ये जो सिल्वर कलर आप देख रहे हैं, सिल्वर ग्रे कलर, वहाँ पर आपको बेसिक जुपिटर मिल जाता है 3D में। सो ये छोटे छोटे डिफरेंस हैं जो आपके प्राइस को काफ़ी बढ़ा देते हैं। अब हम बात करें ऑन रोड की। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों का price difference बहुत ही ज़्यादा है। अगर मैं बात करूँ ZX के ऑन रोड प्राइस की, तो यहाँ पर आपको देना होगा ऑन रोड एक लाख पाँच हज़ार रुपये। वहीं अगर मैं बात करूँ स्टैंडर्ड की, तो यहाँ पर देना होगा बानवे हज़ार सात सौ। सो ऑलमोस्ट तेरह हज़ार रुपये महंगा है TVS Jupiter ZX standard से, जहाँ पर आपको Digital Speedometer मिल जाता है, back rest मिल जाता है, disk break मिल जाता है, सीट का कलर डिफरेंस मिल जाता है, मोबाइल चार्जर मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपके लिए features मैटर करते हैं तो आपके लिए ये स्कूटर बेस्ट है, बिकॉज यहाँ पर आपको Bluetooth कनेक्टिविटी मिल जाएगी जो आपके मोबाइल ऐप में कंप्लीट स्कूटर का डेटा शो करेंगे। वहीं पर आपको सिर्फ एक स्कूटर चाहिए जो आपको डेली राइड करने के लिए अच्छा माइलेज ऑफर करे, तो आप ये भी ले सकते हैं, बिकॉज सेम आपको इंजन मिलता है, दोनों में ही आपको किक प्लस सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है। सो ओवरऑल सेम है दोनों स्कूटर, बट features का डिफरेंस है और प्राइस का डिफरेंस है। तेरह हज़ार का प्राइस काफ़ी बड़ा डिफरेंस हो जाता है। ये था एक छोटा सा comparison TVS Jupiter ZX versus standard का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.